अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद सरवर आलम और आप सभी को स्वागत हमारा आपके यूट्यूब चैनल Pet G पर। दोस्तों, इस चैनल में जो वास्तव अभिज्ञता रहता है हर दिन के तजुर्बा, उससे हम वीडियो में करते हैं, क्योंकि आज का वीडियो में हम बताएंगे जो ब्रॉयलर चिकन होता है सादा वाला, उसका ब्रूडिंग कैसे करें उसके बारे में। तो इससे पहले भी हम लोग तीन बार चिकन ब्रॉयलर चिकन पाल चुके हैं, तो ये चौथा बार है और लास्ट तीन बार में जो जो हमने सीखा है वही आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। तो हमारा इधर तीन ब्रूडिंग किया हुआ है और पर ब्रूडिंग में तीन सौ अस्सी करके चिक्स है। तो ब्रूडिंग करते समय कुछ चीज़ों को ध्यान देना ज़रूरी है, जैसे आप देख ही रहे हैं वीडियो में, चिक गार्ड लाल वाला बोर्ड देके घिर देना है। और आप यदि चिकन पालते हैं तो आपको अच्छे से पता ही होना चाहिए कितना जगह कितना क्या देना चाहिए, उस टाइम क्या फीड देना चाहिए। <clears throat> तो अभी जो महीना चल रहा है वो सितंबर का, सितंबर का महीना में हम लोग ब्रूडिंग किया हुआ है। तो थोड़ा बड़ा स्पेस दिया है, जैसे डिंकर फीडर अच्छे से वहाँ पे रह पाए और डिंकर फीडर रहने के बाद भी थोड़ा बहुत जगह बचे, जैसे चिक्स वगैरह अच्छे से घूमने फिरने सके। तो पर हंड्रेड चिक्स के लिए तीन डिंकर और तीन फीडर चाहिए। तो आप यदि एक दो डिंकर एक दो फीडर ज़्यादा दे नहीं सके तो उसके लिए आपका चिकन चिक्स के लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि थोड़ा ज़रा छोटा सा ब्रूडिंग करने से आप लोगों को डिंकर फीडर उतना रखने का जगह नहीं मिलेगा और उसमें ही जगह सब कवर हो जाएगा। तो आप लोगों को एक ही गुजारिश है कि आप जब ब्रूडिंग करेंगे थोड़ा एक बल्ब ज़्यादा लगाने पड़े तो भी ठीक है, लेकिन आप ज़रा बड़ा ब्रूडिंग करिएगा, क्योंकि आपका वहाँ पे डिंकर फीडर रखना है। और ब्रूडिंग के टाइम में आप लोग एंटीबायोटिक यूज करिएगा। एक एक इलाका में, एक एक एरिया में एंटीबायोटिक अवेलेबल होता है अलग अलग से। तो आप जो चिक्स का, मुर्गी का जो शॉप होता है वहाँ पर जाके बोलिएगा एंटीबायोटिक वो दे देंगे। तो वही एंटीबायोटिक आप लीटर में एक ग्राम या एक एम एल कर कर वो यूज़ करना पड़ता है।
और बल्ब के बारे में बता दें, 380 चिक्स के लिए दो टू हंड्रेड वाट्स का तीन बल्ब हम लोगों ने लगाए हैं। तीन बल्ब लगाने का ये मतलब है, जब मतलब भोर टाइम होता है सुबह से पहले, वो टाइम ठंडक रहती है और कभी कभार उस टाइम अगर बारिश हो जाए तो बहुत टेम्परेचर मतलब घट सकता है, इसीलिए ज़्यादा बल्ब लगाने का ज़रूरी है। और बल्ब को ऐसे सिस्टम में रखिएगा कि थोड़ा ऊपर नमाया उठा जाए, मतलब जब ठंड हो जाएगा आपका आबहवा तब उसको बल्ब को नीचे नमा देंगे और थोड़ा गर्म हो जाने से ऊपर उठा देने से अच्छा रहेगा। और आप लोग अभी देख रहे हैं चिक्स वगैरह सब मतलब चारों तरफ चारों ओर छिटक के हैं, मतलब ठीक ठाक से न अपना सेफ्टी दूरी बनाया कर बैठ बैठे हुए हैं, तो ये अच्छा है। और आप अगर ऑब्ज़र्व करेंगे कि सब बच्चा एक साथ हो जाता है तो आप समझिएगा कि आपका टेम्परेचर मतलब और भी चाहिए, तब आपको दो अगर बल्ब जला कर रखे हैं तो आपको और भी एक बल्ब जला देना चाहिए। और जैसे जैसे दिन का टाइम बढ़ते जाएगा तैसे टेम्परेचर बढ़ेगा, आप एक बल्ब को मतलब बंद कर देंगे। तो आप ब्रूडिंग करते वक्त ये समझ लीजिएगा, वो कोई प्रॉब्लम नहीं। और फार्म का पर्दा ज़रूर से फेंका रखेगा ब्रूडिंग का चार पाँच दिन। चूजे का बयस आज चार दिन हुआ है। तो यही था आज का वीडियो। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। और इस बच्चे को लास्ट दिन तक हम लोग वीडियो अपलोड करते रहेंगे, कैसे रिजल्ट हुआ सभी मिलेगा। तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और वीडियो कैसे लगा और किस बारे में वीडियो चाहिए ज़रूर से कमेंट में बताएगा। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करना।